कि आगामी 24 में जो लोकतंत्र का महासंग्राम होना है और इस देश में मनुवाद जो फन फैला करके बैठा हुआ है उसको हटाने के लिए अभी बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी और बिहार के युवा और बिहार के आवाम के आकांक्षाओं के प्रतीक बिहार के डिप्टी सीएम आदरणीय तेजस्वी यादव जी की जो जोड़ी है, वह पूरी तरह सभी वर्गों में, सभी लोगों के बीच में विकास के लिए तत्पर है। इसकी चिंता केंद्र में बैठी सरकार को है।
बिहार में जिस तरह से राजनीति बदली है, लगातार आरजेडी जेडीयू का गठबंधन है, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं, तेजस्वी यादव डिप्टी सीएम हैं, लेकिन जो दोनों लोगों का जो कॉम्बिनेशन है, जो वर्किंग स्टाइल है, वो 2024 के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उसमें से एक बड़ी कड़ी अब नहीं रहे शरद यादव, उनका परिनिर्वाण हो गया है, आज उनको, आज वो पंचतत्व में विलीन भी हो गए। बिहार के बहुत सारे नेता उनसे मिलने दिल्ली आए, उनको श्रद्धांजलि देने आए थे। मेरे साथ आरजेडी के विधायक सुदय जी हैं, वो भी दिल्ली आए थे। और किस तरह बिहार में, चूँकि शरद जी का जो वर्किंग फील्ड था वो बिहार था, तो क्या है वहाँ का लोगों का रिस्पांस क्या था विधायक जी जब वो नहीं रहे?
आपके चैनल के माध्यम से हम अपने नेता और अभिभावक श्रद्धेय शरद यादव जी के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं, जो पिछले कई दशक से इस देश के 90% आबादी के आवा आबादी के आवाज़ रहे थे, आज हम लोगों के बीच से चले गए हैं। और बिहार में आपने ठीक ही कहा कि बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी और बिहार के युवा और बिहार के आवाम के आकांक्षाओं के प्रतीक बिहार के डिप्टी सीएम आदरणीय तेजस्वी यादव जी की जो जोड़ी है, वह पूरी तरह सभी वर्गों में, सभी लोगों के बीच में विकास के लिए तत्पर है। इसकी चिंता केंद्र में बैठी सरकार को है।
तो क्या है, मतलब क्या लग रहा है आप लोग को कि नीतीश कुमार मतलब अब अगले चुनाव में कम से कम जो मुख्यमंत्री हैं वो तेजस्वी यादव होंगे, नीतीश जी अब केंद्र की राजनीति करेंगे?
देख लीजिए, ये हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी यादव जी बार बार इस बात को बोल रहे हैं मीडिया के साथियों के साथ जब <clears throat> साझा करते हैं अपना वक्तव्य को तो बराबर बोलते हैं कि हमारे उनके बीच में जो अलायंस हुआ है, ये कुर्सी के लिए अलायंस नहीं हुआ है। हमारे उनके बीच में जो समझौता हुआ है, <clears throat> हम लोग दोनों मिले हैं, वो इसी बात के लिए मिले हैं कि पिछले सात आठ वर्षों से इस देश में मनुवादी व्यवस्था के पोस्के के द्वारा जो सरकार चलाई जा रही है, जिससे इस देश के किसान, शिक्षित बेरोजगार छात्र जो आहत हो रहे हैं, इसको हर हाल में 24 में हमको रोकना है, हटाना है, इसके लिए समझौता हुआ है।
क्या लग रहा है आप लोगों का? अभी एक मंत्री हैं, आरजेडी कोटे से आते हैं, शिक्षा मंत्री हैं, उन पर आरोप लग रहा है कि आपकी पार्टी पर ही अब जो दिल्ली का जो मीडिया है वो कह रहा है कि आप लोग हिंदू विरोधी हैं।
देख लीजिए, मीडिया के बातों में हम नहीं जाना चाहते हैं और <clears throat> आपको हम दावे के साथ कह रहे हैं कि इस धरती पर आ, हमको लेकर के और बहुजनों से बड़ा कोई हिंदू नहीं है। अब हम कृष्ण के वंशज हैं और हम ही को लोग बताए कि आप हिंदू हैं तो इससे बड़ा दुर्भाग्य नहीं हो सकता है किसी भी हाल में। और हमारे माननीय शिक्षा मंत्री ने जो बताया है वो कहीं किसी भी दृष्टिकोण से गलत नहीं बताया है। हम तो बार बार बोलते हैं कि हम उस राम के पुजारी हैं, हम उस भगवान राम को पूजा करते हैं, हम भी करते हैं, जिसने सबरी, माता सबरी का बैर जूठा खाया था, हम उसके पुजारी हैं और रहेंगे, किसी भी हाल में उससे वंचित विचलित नहीं हो सकते हैं। लेकिन जिन बातों की चर्चा हुई है उसकी तो निंदा होनी ही चाहिए भाई।
मतलब जातीय भेदभाव के खिलाफ हैं आप लोग।
नहीं, एकदम हर हाल में हम लोग तो बाबा साहब के अनुयायी हैं, हम लोग तो अपने नेता आदरणीय जननायक कर्पूरी ठाकुर के अनुयायी हैं, हम लोग तो अभी वर्तमान हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू प्रसाद के अनुयायी हैं। हम लोग इस बात से किसी भी परिस्थिति में विचलित नहीं हो सकते हैं। हमारे सभी नेता, हमारे खुद हमारे पिताजी बाबू मुद्रिका सिंह यादव जो समाज के अंतिम पादान की लड़ाई लड़ते, किसानों मजदूरों की लड़ाई लड़ते हम लोगों के बीच से चले गए हैं, उससे हम कैसे अलग हो सकते हैं। हम लोगों को हर हाल में शिक्षा चाहिए और जो बाबा साहब अंबेडकर ने संदेश दिया था कि शिक्षित बनो, संगठित हो और अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करो, हमको वही चाहिए।
क्या क्या लग रहा है कि ओवरऑल बिहार पर पूरे देश की नज़र है, जेडीयू आरजेडी एक बड़ा अलायंस भी है, देश के बाकी राज्यों में आप तो सुदय जी चूंकि देश भर की राजनीति पर नज़र भी रखते हैं, क्या लग रहा है कि एक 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 बीजेपी के खिलाफ एक बड़ा अलायंस बनता हुआ दिख रहा है या अभी भी?
देख लीजिए, <clears throat> सभी राज्यों का भ्रमण करते हुए और सभी राज्यों को अपने बस में करने के बाद भी ये <clears throat> भाजपा को जब तक बिहार अपने कब्जे में नहीं लेंगे तब तक उनको धैर्य नहीं है। लेकिन बिहार वह जननायक कर्पूरी ठाकुर और जेपी का धरती है जो किसी भी हालत में भाजपा के कब्जे में जाने वाला नहीं है। वहाँ हर हाल में समाजवाद जिंदा रहेगा, जिसका आ, जिसका नेतृत्व आगे आने, आने वाले दिनों में आदरणीय तेजस्वी यादव जी कर, करेंगे। ये बिल्कुल ही मतलब मजबूती से है और रहेगा।
टीवी वाला सब तो कह रहा है गुंडा राज आ गया।
अब आपको गुंडा राज की बात आपने बताई तो हम वही आज से मतलब अपने नेता आदरणीय लालू यादव के कार्यकाल में ले चलते हैं एक दो मिनट के लिए। जब आज़ादी के चार दशक बाद जिन लोगों ने देश और प्रदेश में शासन किया था और तब मतलब समाज के अंतिम पादान के लोग या बहुसंख्यक लोगों को पैर, हाथ, मुंह रहते हुए न वो चल सकते थे, न हाथ हिला सकते थे और न बोल सकते थे। जब हमारे नेता आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी बिहार में आसीन हुए तो बहुसंख्यक आबादी को यह अधिकार दिया कि अपनी बात को मजबूती से थाना में, ब्लॉक में जाकर के रखो। अगर इस राज को किसी ने जंगल राज कहा था तो आज उनको पता चल रहा होगा, जब उनके बाल बच्चा खेती में काम करके वो खुद किसान अपने बाल बच्चा को एमए पीएचडी करा करके और नौकरियों के लिए दर दर ठोकने खा ठोकर खाने पड़ रहे हैं, तो कैसा लग रहा होगा, वो किस राज की कल्पना करते हैं, ये खुद समझ में आ रहा होगा। और लालू यादव के राज में समान रूप से सब लोगों को जीने का, पढ़ने का, नौकरी करने का, व्यवसाय करने का आज़ादी थी, वो कभी नहीं होने वाला है।
तो टीवी अखबार क्यों खिलाफ रहता है आरजेडी के और, और जब जैसे आरजे आप आरजेडी की सरकार होती है बिहार में, इसकी क्या वजह लगती है आपको?
देख लीजिए,
क्योंकि सबसे ज्यादा इस देश में टीवी अखबार ने और तमाम संस्थाओं ने इस देश में एक ही बार चुनाव आयोग ईमानदार हुआ, टीएन सेशन जब लालू जी लगातार चुनाव जीत रहे थे, टीवी अखबार हमेशा आप लोग के निशाने पर, आप लोग उसके निशाने पर रहते, इसकी क्या वजह दिखती है?
उस समय भी आपको याद होगा कि टीएन सेशन भी चाहे थे कि हम लालू यादव जी के रथ को रोकें, लेकिन बिहार की आवाम ने उनको पसंद किया और फिर शासन सत्ता में पहुंचाया था मजबूती से। वो दिन भी हमको याद है। इसलिए और अभी तो आप जान रहे हैं कि जिस तरह मीडिया और हम लोग को, हमारे नेता हम लोग को बोलते भी हैं कि उस पर ध्यान नहीं देना है,
अच्छा, ये ये तेजस्वी जी बोलते हैं अभी या लालू जी
मीडिया पे ध्यान नहीं देना है, वो जानते हैं कि हमारे लोग अगर टीवी मीडिया देखेंगे तो कहीं ना कहीं गुमराह हो, तो सीधे कहते हैं कि टीवी अखबार से अलग रहो, टीवी अखबार से अलग रहो। तो हम लोग मान भी लिए हैं और वही करते भी हैं। हम लोग को तो महीना महीना दिन टीवी देखे हुए हो जाता है।
लेकिन अब टीवी अखबार वाला जो मंत्री जी का बयान है उसके बाद से कह रहे हैं कि वहाँ मिड डे नहीं मिल रहा है, वहाँ स्कूलों में भर्ती नहीं हो रही है, सारी समस्याएं बिहार में नजर आने लगी है टीवी वालों।
अच्छा, एक बात बताते हैं आपको आ, कि अभी कितना दिन हुआ है, महज मतलब पाँच महीने भी नहीं हुए हैं सरकार बदले हुए, वही लोग थे ना। ऐसा तो नहीं हुआ कि मिड डे मील में कोई परिवर्तन जैसे चल रहा था स्मूथली वैसे चल रहा है, बहुत चेंजिंग तो नहीं हुआ है। लेकिन हाँ, एक बात जरूर हुआ है कि जैसे ही हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी यादव को कमान मिला डिप्टी सीएम का और स्वास्थ्य विभाग उनके जिम्मे में आया, तो बिहार के स्वास्थ्य व्यवस्था में चौमुखी विकास दिख रहा है। अस्पताल, डॉक्टर, कल ही देखे हैं आपने कि कैबिनेट में फैसले लिए गए <clears throat> कि जो निकम्मे डॉक्टर थे, जो वर्षों वर्ष से अस्पताल नहीं जा रहे थे, इक्यासी ऐसे चिकित्सकों को सरकार ने बर्खास्त किया है।
क्या क्या है एजेंडे पर आप लोग का इस बार? मैं देख रहा हूँ तेजस्वी यादव हेल्थ सिस्टम को लेकर एकदम जागरूक है।
हमारे हमारे नेता का सीधे सीधे है कि हमने 20 के विधानसभा के चुनाव में बिहार के आवाम के सामने हमने जो वादा किया था उसको हम अक्षरशः सरकार में लागू करा कर ही दम लेंगे। ये हमारे नेता के जहन में है और उसको करेंगे।
जो जो नौकरी वाला प्रोमिसेस था,
हाँ, नौकरी, दवा, सिंचाई, पढ़ाई, सुनवाई, कार्रवाई, सारा चीज।
तो मतलब आप लोग भी 2024 की तैयारी में जुट गए हैं।
हम लोग तो देख लीजिए, हम लोग तो भाई अपने नेता आदरणीय लालू यादव जी, तेजस्वी यादव जी और अभी जो गठबंधन हुआ है माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश टीम जो है उसके हिसाब से अपने क्षेत्र में लगातार गरीबों की सुख दुख को लेना, किसानों के या फिर किसी तरह के जो समस्याएं रहे उसको लेकर के हम लोग रोज दिन मतलब उसके निपटारा के लिए लगे रहते हैं।
पूरे देश और दुनिया और पूरे तमाम पढ़े लिखे इंटेलेक्चुअल्स, पत्रकार, सबकी नज़र बिहार पर है कि क्या नीतीश और तेजस्वी यादव की जोड़ी 2024 में बीजेपी का रथ रोक पाएगी।
एकदम हमको पूरा विश्वास है और हमको ही नहीं, जो लोग केंद्र के शासन में हैं उनको भी ये विश्वास हो गया है कि हमारा रथ 24 में बिहार में रुकेगा। इसी के चलते तरह तरह का आप जैसे बोल रहे हैं कि रोज़ दिन अब टीवी में चल रहा है कि बिहार में मिड डे मील नहीं मिल रहा है, मतलब नल जल नहीं चल रहा है, ये सारी चीज़ें, चाहे वो माननीय मुख्यमंत्री जी का वो शराबबंदी का इशू हो, ये सारे चीज़ पे फोकस हो रहा है टीवी अखबार का। तो इन सब बातों से कोई मतलब अथी नहीं है, सारा चीज़ बढ़िया से चल रहा है और बिहार के लोग, आवाम, बिहार के मतदाता 24 में इनके रथ को रोकेंगे बिहार में ही और इस देश से ख़त्म करेंगे।
तो सोचिए, बिहार राजनीतिक रूप से बहुत फर्टाइल लैंड है और मैं फिर कह रहा हूँ, ये आरजेडी के जितने भी नेता, विधायक या जेडीयू के विधायकों से मिलेंगे, जो एससी, एसटी, ओबीसी माइनॉरिटी की कम्युनिटी से आते हैं, वो सोशल जस्टिस को लेकर क्रिस्टल क्लियर हैं। वो हिंदू हैं लेकिन मनुवाद के खिलाफ हैं।
तो दोनों का फ़र्क समझिए। और एक बात तो है कि लालू जी इसी इसीलिए कहते हैं लालू जी कि बिहार है उड़ती चिड़िया को हल्दी लगाते हैं। और मैं बार बार जो रथ कह रहा था, एक दौर था जब मंडल कमीशन लागू हुआ, शरद यादव नहीं रहे, लालू जी की तबीयत खराब है, वो संसद भी अब नहीं पहुंच पाएंगे क्योंकि इस तरह के कॉन्स्पिरेसी हुई है उनके साथ। लेकिन अभी भी जो सोशल जस्टिस की लड़ाई है, जो समाजवाद की लड़ाई है, वो बिहार में जितने भी जो गैर सवर्ण पॉलिटिकल पार्टियां हैं उसके नेताओं से जब आप बात करेंगे तो एक उम्मीद बंधती है कि ऐसा नहीं है कि सब जगह धर्म की राजनीति हावी है। आप जब बिहार के नेताओं से बात करेंगे, बिहार के लोगों से बात करेंगे, तो वो अभी भी सोशल जस्टिस, पढ़ाई लिखाई, दवाई, एजुकेशन पर बात करते हैं। और सोचिए कि कई लोग इस तरह से कहते हैं कि बिहार में, बिहार एक फर्टाइल लैंड है, गंगा का मैदानी भाग है, फार्मिंग लैंड है, और वहाँ के लोग एजुकेशन पर भी जोर देते हैं, लेकिन बहुत लोग उसको डिस्प्लेसमेंट से भी जोड़ते हैं। ये ठीक वैसे ही है जैसे निर्मला सीतारमन अभी कोटा गई थी, वहाँ उन्होंने कहा कि बिहार से कितने हैं, तो एक पूरा जनसैलाब उमरा, हुजूम उमरा। ठीक उसी तरह से जैसे मेट्रोपॉलिटन सिटी के लोग अब विदेशों में बसते हैं, बिहार के लोग जो हैं वो देश के तमाम राज्यों में, देश के तमाम बड़े शहरों में मेहनत के बल पर अपनी जगह बना रहे हैं। इसको भी लोग बहुत निगेटिव कैंपेन करते हैं विधायक जी से। ये ये जो बिहारियों के बारे में जो एक धारणा बनी हुई है, जबकि हर जगह बिहार के लोग हैं, जैसे भारत के लोग पूरी दुनिया में हैं, उस तरह से बिहार के लोग भी पूरे देश में हैं। लेकिन ये जो राजनीति होती है कई बार, उसमें तो अब खैर कमी आई है, लेकिन ये प्राउड क्यों नहीं करते हैं आप लोग कि हम बिहार के लोग पूरे देश में जाकर हर जगह काम करें, चाहे सब्जी बेचना हो, चाहे इसरो में वैज्ञानिक बनना हो। तो यहाँ आप लोग थोड़ा सा अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं।
नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं। हमको गर्व है कि हम बिहारी हैं, जो हम सभी क्षेत्रों में हम मजबूती से अपना पंचम लहराते हैं, चाहे वह लोकतंत्र की रक्षा करने की बात हो या फिर आपने कहा कि इसरो में वैज्ञानिक का मामला हो, हम मजबूती से अपना पक्ष रखते हैं और हम अपनी उपस्थिति भी दर्ज कराते हैं। इसी के लिए बिहार जाना जाता है।
तो देखिए, मैं भी बिहार से हूँ, लेकिन मैं इसीलिए थोड़ा सा आपको नेस्टोलॉजिया भी है, लेकिन उसके बाद भी मैं ये बताना चाहता हूँ कि एक बात तो है, बिहार के लोग इस देश के हर राज्य में, हर शहर में, वो आपको लद्दाख में भी सड़कें बनाते मिलेंगे तो लद्दाख में ब्यूरोक्रेट्स भी मिलेंगे, वो लद्दाख में सब्जी बेचते हुए मिलेंगे। तो बहुत मेहनत कश लोग हैं, मेहनत करते हैं, मेहनत से कमाते हैं, डेमोक्रेसी में भरोसा रखते हैं। प्राचीन गणतंत्र के लिच्छवी बिहार को कहते हैं वैशाली, सम्राट अशोक की धरती है, मौर्य की धरती है, चपक की धरती है, तो तमाम चीज़ें हैं। लेकिन अगर आप राजनीति के लिहाज से देखेंगे तो अभी भी बिहार में सोशल जस्टिस की समझ जो है वो लोगों के अंदर गहरी है, और फिलहाल धर्म की राजनीति का काट जो है वो बिहार है।
पूरी बातचीत पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। लेकिन उसी कड़ी में अब शरद यादव नहीं रहे, जिनको भारत में सोशल जस्टिस का सिपाही, मंडल मसीहा, 60% इस देश की आबादी को संवैधानिक अधिकार दिलाने में उनका योगदान था, जो अब हमारे बीच नहीं रहे। शुक्रिया विधायक जी हमसे बातचीत करने के लिए,
बहुत धन्यवाद।
आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया। National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।